गुड आफ्टरनून फ्रेंड्स तो आज जो आपके सामने हम वीडियो लेके आए हैं उसका नाम है split gene अरेंजमेंट। तो बेसिकली जो split gene अरेंजमेंट हमें देखने को मिलता है, ये कहाँ पे देखने को हमें मिलता है, सबसे पहले हमें ये समझना होगा कि split gene अरेंजमेंट हमें देखने को कहाँ मिलता है। तो हम सभी ने जैसे कि हमने transcription पढ़ा था तो हमने ये पढ़ा था कि स्ट्रक्चरल जीन जो है, structural gene in a transcription unit, in a transcription unit जो हमारी एनसीईआरटी में भी दिया है, structural gene in a transcription unit could be monocistronic, और मोनोसिस्ट्रॉनिक जिसमें एक ही सिस्ट्रॉन होता है, cistron is the functional segment of the DNA which makes the protein, which makes the polypeptide. तो सिस्ट्रॉन एक डीएनए का सेगमेंट होता है जिसको हम क्या बोलते हैं, जो पॉलीपेप्टाइड बनाता है, और बहुत सारी पॉलीपेप्टाइड मिलकर बनाती है प्रोटीन। एक पॉलीपेप्टाइड भी प्रोटीन बना सकता है। तो मोनोसिस्ट्रॉनिक जो जीन होता है बेसिकली वो मोस्टली देखा देखा जाता है, मोस्टली देखा जाता है यूकैरियोट्स के अंदर, मोस्टली इन Eukaryotes. एंड अगर हम यहाँ पे लिखें और पॉलीसिस्ट्रॉनिक, तो पॉलीसिस्ट्रॉनिक जो स्ट्रक्चरल जीन होते हैं बेसिकली वो मोस्टली मिलते हैं मोस्टली इन प्रोकैरियोट। तो पॉलीसिस्ट्रॉनिक का मतलब होगा कि बहुत सारे सिस्ट्रॉन यहाँ पर मिलकर एक पॉलीपेप्टाइड बनाएंगे या बहुत सारी पॉलीपेप्टाइड बनाएंगे जो कि मिलकर फिर एक प्रोटीन को बना सकते हैं। सो now monocistronic जो आपका यूकैरियोट्स के अंदर देखो, in eukaryotes in eukaryotes the monocistronic structural gene जो कि transcription यूनिट के अंदर होता है, monocistronic structural gene has coding and non coding segment, coding and non coding segment, coding and non coding segment called as exon and intron, exon and intron. Such gene is called split gene. तो मतलब एक ऐसा, ऐसा जीन का पार्ट, एक ऐसा, जैसे हम सभी जानते हैं कि all the genes are DNA but not all the DNA are genes. तो जीन्स, एक ऐसा जीन जिसके अंदर एक्सॉन, एक्सॉन बेसिकली होती है कोडिंग सीक्वेंस जो प्रोटीन बनाती है, पॉलीपेप्टाइड बनाती है, जबकि इंट्रॉन क्या होती है, इंट्रॉन नॉन कोडिंग सीक्वेंस होती है जो कि पॉलीपेप्टाइड नहीं बनाती है, नॉन एसेंशियल रीजन होता है ये जीन का, जिसको हम जंक डीएनए बोलते हैं बेसिकली। तो ये जो आपका इंट्रॉन होता है, intron is also called as, intron is also called as junk DNA, junk DNA, और इसको हम स्पेसर डीएनए भी बोलते हैं। It is also called as spacer DNA और it is also called as intervening sequence, intervening sequence, intervening sequence जो होती है भी इनको बोलते हैं IVS, which is shortly known as IVS। तो कहने का मतलब ये है कि जो split gene अरेंजमेंट होता है बेसिकली वो Eukaryotes में देखा जाता है, Eukaryotes के अंदर देखा जाता है ये, क्योंकि Eukaryotes का जो मोनोसिस्ट्रॉनिक स्ट्रक्चरल जीन होता है उसके अंदर कोडिंग और नॉन कोडिंग सीक्वेंस होती है। कोडिंग सीक्वेंस को हम बोलते हैं एक्सॉन और नॉन कोडिंग सीक्वेंस जो प्रोटीन, अ, पॉलीपेप्टाइड नहीं बनाती है उसको हम बोलते हैं इंट्रॉन। तो ये हमने बेसिक सीक्वेंस, बेसिक जानकारी देख ली है कि split gene के बारे में। तो split gene का जो अरेंजमेंट है ये सबसे पहले किसने डिस्कवर किया था? अ, रॉबर्ट एंड शार्प ने 1993 के अंदर, Eukaryotes के अंदर उन्होंने ये डिस्कवर किया था। तो बेसिकली मैं आपको ये बहुत ही आसान भाषा में समझाना चाहता हूँ कि ये split gene अरेंजमेंट बेसिकली होता क्या है। देखिए, तो यहाँ पे आप ये देख सकते हैं, सपोज कीजिए कि ये यूकैरियोट का डीएनए है और डीएनए हमारा डबल स्टैंडर्ड होता है, आप सभी जानते हैं। डीएनए के दो स्ट्रैंड होते हैं, फाइव टू थ्री और थ्री टू फाइव, दूसरा स्ट्रैंड होता है थ्री टू फाइव। तो सपोज कीजिए कि यहाँ पर ये जो, ये जो जीन है यहाँ पर हमारे पास वो क्या है, एक्सॉन है।
देखिए, ये सपोज कीजिए यहाँ पर हमारे पास ये एक्सॉन वन है, this is exon two and this is exon three, ठीक है। और इन एक्सॉन के बीच में हमारे पास क्या है, इंट्रॉन सीक्वेंसेस हैं। इन एक्सॉन सीक्वेंस के बीच में हमारे पास क्या है, इंट्रॉन सीक्वेंस है, intron वन, intron टू। तो ये जो हमारा जो जीन है इसको हम split gene बोलेंगे, क्योंकि यहाँ पे एक्सॉन इंटरप्टेड है, exon is interrupted by intron. तो ऐसे अरेंजमेंट को हम बोलते हैं split gene arrangement, split gene arrangement, ठीक है। तो ऐसा डीएनए, ये जो हमारा डबल स्टैंडर्ड डीएनए है, double standard DNA of eukaryotes, तो इसमें प्रॉब्लम क्या है कि एक्चुअली इसमें दोनों एक्सॉन सीक्वेंस भी है, इंट्रॉन सीक्वेंस भी है। तो जब भी इसमें transcription होगी, transcription में डीएनए से क्या बनता है, आरएनए बनता है, हम सभी ये जानते हैं। तो transcription जब डीएनए से होती है तो जो मैसेंजर आरएनए, हम, जो भी आरएनए यहाँ पे बनेगा बेसिकली, उस आरएनए के अंदर प्रॉब्लम क्या होगी कि उस आरएनए के अंदर भी ये सीक्वेंस आ जाएँगी, एक्सॉन के साथ इंट्रॉन सीक्वेंस भी आ जाएगी। और जैसे कि हमें पता है कि सपोज करो ये आरएनए मैसेंजर आरएनए, बट अभी अभी इसको मैसेंजर आरएनए कह सकते हैं क्योंकि ये आरएनए क्या होता है, हीट्रोजिनस, Eukaryotes के अंदर इस, इसे हमें क्या कहना पड़ेगा, हीट्रोजिनस आरएनए। हीट्रोजिनस आरएनए जिसको हम शॉर्टकट में एनसीईआरटी में लिखा भी हुआ है, एचएनआरएनए कहते हैं। इसको हम प्री मैसेंजर आरएनए भी बोलते हैं। तो आरएनए हमेशा आपको पता है कि टेम्पलेट स्ट्रैंड से बनता है। ये जो थ्री टू फाइव स्ट्रैंड होता है डीएनए का, इसको बोलते हैं हम टेम्पलेट स्ट्रैंड। तो टेम्पलेट स्ट्रैंड ही हमेशा क्या करता है, transcription करता है और क्या बनाता है, फाइव टू थ्री आरएनए बनाएगा। आरएनए की डायरेक्शन हमेशा फाइव टू थ्री होती है। और ये ऊपर वाली जो सीक्वेंस होती है डीएनए की फाइव टू थ्री वाली, इसको हम बोलते हैं कोडिंग सीक्वेंस। ये सभी बेसिक बातें आपके एनसीईआरटी में दी है और आपने transcription में ये पढ़ा भी होगा। तो हम यहाँ पे split gene को जानना चाह रहे हैं। तो हमारे डीएनए में प्रॉब्लम ये है कि इसमें एक्सॉन के साथ इंट्रॉन सीक्वेंस भी होती है। तो अगर हमें कल को ट्रांसलेशन इफेक्टिवली करनी है तो हमें इन इंट्रॉन सीक्वेंस को रिमूव करना पड़ता है splicing के थ्रू। तो splicing जब होती है तो splicing के थ्रू, खैर हम इस टॉपिक में splicing डिस्कस नहीं करने वाले हैं। तो splicing के थ्रू होता क्या है कि जो इंट्रॉन सीक्वेंस है इनको रिमूव कर दिया जाता है और फाइनली जो आपकी एक्सॉन सीक्वेंस है वो आपस में जुड़ जाती हैं और फिर आपका जो ट्रांसलेशन है वो वो अनइंटरप्टेड तरीके से हो सकता है। तो ये आप यहाँ पे देख सकते हैं कि जैसे ही splicing हुई तो ये तीनों एक्सॉन सीक्वेंस आपस में जुड़ गई। देखो exon one, exon two, exon three, और ये जो आरएनए है इसको अब हम बोल सकते हैं मैसेंजर आरएनए। जैसे आ, आपको पता है कि ribosomal RNA, transfer RNA, messenger RNA और भी कई तरह के आरएनए होते हैं, तो सारे आरएनए ट्रांसलेशन transcription से ही बनते हैं। तो बट क्योंकि पहले इस आरएनए के अंदर इंट्रॉन सीक्वेंस भी थी, आरएनए के अंदर इंट्रॉन सीक्वेंस कहाँ से आई थी? क्योंकि डीएनए के अंदर भी इंट्रॉन सीक्वेंसेस थ्री, तो इसीलिए ऐसे आरएनए को हमने बोला था हेट्रोजेनस आरएनए। और हेट्रोजेनस आरएनए का साइज मैसेंजर आरएनए से बड़ा होता है साइज में, आप देख सकते हैं। तो मैसेंजर आरएनए साइज में यहाँ पे छोटा हो गया है। तो splicing से हुआ क्या, इंट्रॉन सीक्वेंस जो है वो रिमूव कर दी गई। ये जो इंट्रॉन सीक्वेंस थी they are removed. तो अब इस मैसेंजर आरएनए पे नॉन स्टॉप ट्रांसलेशन चल सकती है। आपने पढ़ा है इनिशिएशन कोडोन से लेकर टर्मिनेशन कोडोन तक आसानी से जो ट्रांसलेशन है वो चल सकती है। तो ये होता है split gene arrangement. But bacteria के, बैक्टीरिया में तो हमने ये हमने पढ़ा भी था एक्चुअली, हम एक बात पढ़ते भी थे कि जो transcription होती है और जो ट्रांसलेशन होती है Eukaryotes के अंदर वो कपल्ड नहीं होती। क्यों कपल्ड नहीं होती? क्योंकि transcription के बाद आरएनए के अंदर इंट्रॉन सीक्वेंस होती है, उनको रिमूव करना पहले बहुत ज़रूरी होता है। और उसके अलावा और भी बहुत सारी चीज़ें होती हैं जैसे कि जिसको हम पोस्ट ट्रांसक्रिप्शनल मॉडिफिकेशन बोलते हैं, जिसके अंदर एडिटिंग, कैपिंग, टेलिंग, splicing, ये सारे इवेंट्स होते हैं, तब जाकर ट्रांसलेशन शुरू हो पाती है। तो यहाँ पर Eukaryotes के अंदर transcription and translation is not coupled.
transcription and translation is not coupled. जबकि प्रोकैरियोट्स में ऐसा नहीं होता। प्रोकैरियोट्स में जो डीएनए होता है प्रोकैरियोट्स का, उसके अंदर सारी सीक्वेंस क्या होती है? एक्सॉन सीक्वेंस होती है। All the sequence are exon. तो वहाँ पे splicing या आप यूँ कह लो कि transcription के तुरंत बाद ट्रांसलेशन शुरू हो जाती है। क्यों? क्योंकि वहाँ पर पोस्ट ट्रांसक्रिप्शनल मॉडिफिकेशन नहीं होती, जिसमें splicing भी नहीं होती, क्योंकि आरएनए के अंदर कोई इंट्रॉन सीक्वेंस आएगी नहीं। आरएनए के अंदर इंट्रॉन सीक्वेंस क्यों नहीं आएगी? क्योंकि जो बैक्टीरिया का डीएनए है, जो बैक्टीरिया का डबल स्टैंडर्ड डीएनए है, उसके अंदर ही कोई इंट्रॉन सीक्वेंस नहीं है। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे सारी की सारी सीक्वेंस क्या है? एक्सॉन है। Exon one, exon two, exon three, तो थ्री टू फाइव और फाइव टू थ्री। तो ये नीचे वाली सीक्वेंस टेम्पलेट है, टेम्पलेट से हमेशा transcription होती है, आप जानते हो अच्छी तरह से transcription टेम्पलेट से ही, स्टैंड से ही होती है डीएनए के। transcription जब होगी तो यहाँ पर आरएनए बनेगा फाइव टू थ्री, और यहाँ पर इस आरएनए के को हम सीधे क्या बोलेंगे, जैसे मैसेंजर आरएनए बोलेंगे। Eukaryotes में हमें, हमें पहले क्या कहना पड़ रहा था इसको, हेट्रोजेनस आरएनए, क्योंकि इसमें इंट्रॉन सीक्वेंस भी थी। तो आप जैसे कि देख सकते हो कि यहाँ पे फाइव टू थ्री आरएनए बन रहा है, मैसेंजर आरएनए बन रहा है, और इसके अंदर कोई भी इंट्रॉन सीक्वेंस है ही नहीं, क्योंकि डीएनए के अंदर इंट्रॉन सीक्वेंस नहीं थी। तो बैक्टीरिया का डीएनए split gene नहीं होता, ये हमें याद रखना है। तो इमीडिएटली transcription के तुरंत बाद क्या शुरू हो सकती है, ट्रांसलेशन। तो हम ये कह सकते हैं कि transcription एंड ट्रांसलेशन यहाँ पे क्या होती है, कपल्ड। क्लियरली यहाँ पे हम देख सकते हैं कि transcription और ट्रांसलेशन क्या होती है, कपल्ड। तो इसका मेन रीजन है क्या? इसका मेन रीजन ये है कि हमारा जो यूकैरियोट का डीएनए होता है वो split gene होता है, बेसिकली exon intron के सीक्वेंस के साथ प्रेजेंट होते हैं, और इंट्रॉन सीक्वेंस को रिमूव करना होता है हमें before starting the translation, so that translation में कोई इंटरप्शन ना आए। तो transcription and translation is coupled in bacteria, जबकि हमारे Eukaryotes के अंदर transcription और ट्रांसलेशन कपल्ड नहीं होती है। So this is the basic reason between, this is the basic reason ये कि इसमें सारा खेल इंट्रॉन और एक्सॉन का है। तो इंट्रॉन और एक्सॉन दोनों हमारे यूकैरियोटिक डीएनए में प्रेजेंट होती हैं, इसलिए वहां पर transcription के बाद ट्रांसलेशन शुरू नहीं हो सकती, क्योंकि हमें यहाँ पर पोस्ट ट्रांसक्रिप्शनल मॉडिफिकेशन Post transcriptional modification step होता है यहाँ पर, जिसमें बहुत सारी चीज़ें होती हैं, एडिटिंग, कैपिंग, टेलिंग और splicing. Splicing सबसे बड़ा इवेंट होता है जिसमें इंट्रॉन सीक्वेंस को रिमूव करना होता है सो दैट ट्रांसलेशन एक कंटिन्यूस प्रोसेस बने, कंटिन्यूसली हो सके। बट प्रोकैरियोट के अंदर क्योंकि इंट्रॉन होते ही नहीं है तो यहाँ पर splicing भी नहीं होगी, तो तुरंत यहाँ पर मैसेंजर आरएनए के बनने के बाद ट्रांसलेशन शुरू हो जाती है। तो ये आज हमने जो टॉपिक पढ़ा है split gene अरेंजमेंट, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, एनसीईआरटी में मेंशन है ये। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी और मैं इसके रिगार्डिंग कुछ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस भी पूछूँगा आपसे, और हम अपने डिस्क्रिप्शन लिंक में अपनी ऐप का लिंक भी देंगे, आप उस ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं और हमारे से जुड़ सकते हैं फर्दर कोई भी डाउट इंक्वायरी के लिए। सो, आप हमारा चैनल जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन जरूर बजाइएगा। Thank you very much.